जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है भाइयों बहनों आप सभी का Online help यूट्यूब चैनल पर। यहाँ पर यदि आप एक किसान हैं तो भारत सरकार ने आपके लिए बहुत ही अच्छी पहल की है। यहाँ पर एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है किसान रथ। इस एप्लीकेशन के मदद से आप अपना सामान अगर कहीं ले जाना चाहते हैं, कृषि उत्पाद जैसे गेहूँ, चावल या कोई सब्जी है, उसको अगर आप एक जगह से दूसरे जगह ले जाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पर सुविधा मिलती है। यहाँ पर आप गाड़ी मंगवा सकते हैं या गेहूँ या धान की थ्रेसरिंग करनी है तो उसके लिए आप मशीन मंगवा सकते हैं, या गेहूँ का फसल या कुछ भी ऐसा फसल लगाना है खेत में तो उसके लिए भी आप यहाँ पर मशीन मंगवा सकते हैं। तो पूरी डिटेल जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ, तो वीडियो आप ज़रूर पूरा देखिएगा। यहाँ पर कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, क्या करना है, सारा प्रोसेस मैं डिटेल में बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है प्ले स्टोर से। इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। जैसे ही आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे ये प्ले स्टोर में आपको रिडायरेक्ट कर देगा और वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है तो जो भी लैंग्वेज आप रखना चाहते हो वो सेलेक्ट कीजिए। यहाँ पर उसके बाद आपको क्या करना है, आपको सबसे नीचे एक ऑप्शन दिख रहा है खाता नहीं है पंजीकरण, तो सबसे पहले आपको पंजीकरण वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पर आप तीन तरह का पंजीकरण कर सकते हैं। तीन तरह का पंजीकरण आप इसमें इस तरह से कर सकते हैं। देखिए, जैसे कि मान लीजिए कि आप एक किसान हैं तो ये पंजीकरण कर सकते हैं। यदि आप एक व्यापारी हैं, यानी कि आप सामान की जैसे धान, गेहूँ ये सब की खरीद बिक्री करते हैं तो आप इस पर टिक करेंगे, व्यापारी वाला रजिस्ट्रेशन करेंगे। यदि आप सेवा प्रदाता है, जैसे कि यदि आपके पास ट्रक है, ट्रैक्टर है, तो आप इसमें सेलेक्ट करेंगे। ठीक है, तो ये तीनों ही ऑप्शन अलग-अलग के हैं। तो यहाँ पर मैं फ़िलहाल किसान वाले में सेलेक्ट करता हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले आपसे पूछा जा रहा है कि पीएम किसान पर पंजीकृत। जी हाँ, यदि आपको पीएम किसान सम्मान निधि के तहत पैसे मिलते हैं तो आप पीएम किसान में पंजीकृत है तो यहाँ पर यस पे क्लिक करना है। उसके बाद जो भी मतलब जिसका भी यहाँ पर किसान है उनका आधार संख्या देना है। उसके बाद यहाँ पर नाम, मोबाइल नंबर, ओटीपी, ये सब चीज़ें डालना है। तो मैं यहाँ पर सभी कुछ इंटर करता हूँ। देखिए, आधार संख्या, नाम, मोबाइल नंबर, मोबाइल नंबर पर जैसे यहाँ पर इंटर करेंगे तो आपको उसके बाद मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद ओटीपी जनरेट करे वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके नंबर पे एक ओटीपी आ जाएगा जिसे आपको इसमें इंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है कि आप ग्रामीण इलाके से हैं या शहरी इलाके से, तो उसे आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। तीसरा यहाँ पर है राज्य, जिला, तहसील और गाँव, ये तीनों चीज़ें आपको सेलेक्ट करनी है। तो यहाँ पर जैसे देखिए, राज्य में आपका जो भी राज्य है उसे सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद आपको उस राज्य में जो भी जिला होंगे वो यहाँ पर आपको शो हो जाएगा, तो उसे आप सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद आपको जो है ब्लॉक सेलेक्ट करना है, जो भी आपका ब्लॉक है उसे आप सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना गांव सेलेक्ट करना है, तो जो भी आपका गांव है यहाँ पर उसे सेलेक्ट कीजिए। यहाँ पर चलिए मैं अपना ये आधार संख्या, नाम, मोबाइल नंबर, ओटीपी दर्ज करके नेक्स्ट प्रोसेस पे क्लिक करते हैं।
तो यहाँ पर सभी चीज़ें मैंने फिल कर दिया। अब फिल करने के बाद आपको पंजीकरण वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप पंजीकरण वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए successfully register the password has been sent to your mobile number. जी हाँ, आपने जो मोबाइल नंबर दिया था उस पर एक पासवर्ड सेंड किया गया है। तो अब आपको क्या करना है, अब यहाँ पर आपको वो वाला मोबाइल नंबर डालना है जो तभी आपने दिया था और उसके बाद पासवर्ड यहाँ पर इंटर करनी है। तो पासवर्ड आपको मैसेज के थ्रू यहाँ पर मिल चुका है जो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं dear user Kisan dear Kisan Rath user thanks for registration your default password is इतना इतना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा पासवर्ड जो है यहाँ पर आ चुका है। तो अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, यहाँ पर सिंपली अपना मोबाइल नंबर इंटर करूँगा और उसके बाद वो पासवर्ड इंटर करने के बाद नीचे जो है लॉगिन करें पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर भाई बहनों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जब मैं पासवर्ड इंटर कर रहा हूँ तो बताया जा रहा है कृपया मान्य पासवर्ड दर्ज करें। तो आपको यहाँ पर चिंता करने की कोई बात नहीं, आपको पासवर्ड भूल गए वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और मोबाइल नंबर इंटर करके अनुरोध पासवर्ड पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं जैसे मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर मेरे पास फिर से दोबारा से पासवर्ड आ चुका है। तो मैं इसे जो है कॉपी कर लेता हूँ। ठीक है, तो मैंने इसे कॉपी कर लिया। चलिए अब यहाँ पर हम जो है पासवर्ड दर्ज कर देते हैं। पासवर्ड यहाँ पर दर्ज कर देते हैं उसके बाद हम लॉगिन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे हम लॉगिन पे क्लिक करते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे पास जो है एक नया पेज आ जाएगा, जहाँ पर हमें बताया जाएगा कि आपका मौजूदा पासवर्ड यानी जो पासवर्ड आपको अभी मैसेज पे गया था जिसे आपने इंटर किया उसी को यहाँ भी इंटर करना है। अब दोबारा आपको एक नया पासवर्ड क्लिक करना है, मतलब क्रिएट करना है। क्रिएट करने के लिए आपको क्या-क्या चीज़ें ध्यान देनी है ये देखिए, तभी आपका पासवर्ड बनेगा, नहीं तो नहीं बनेगा। तो यहाँ पर देखिए कम से कम एक कैपिटल लेटर होना चाहिए और छोटा लेटर होना चाहिए। यहाँ पर कम से कम एक संख्या होना चाहिए जीरो से नौ के बीच में, और एक इस तरह का चिन्ह होना चाहिए जैसे हच स्टार एट द रेट ये सब कुछ भी। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जैसे कि मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको पासवर्ड दिखाता हूँ। जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ, जैसे यहाँ पर मैं राम लिखता हूँ, आर कैपिटल में मैंने लिया राम बी एच ए, ठीक है, तो राम बी एच ए, उसके बाद थ्री टू फोर यहाँ पर, उसके बाद यहाँ पर से कोई जैसे कि हच का सिंबल मैंने ले लिया, यहाँ से फिर हम पासवर्ड इंटर करेंगे H A three four five H, ठीक है, और प्रस्तुत पे क्लिक करेंगे। पासवर्ड की पुष्टि, सॉरी यहाँ पर जो है ये दोनों पासवर्ड में थोड़ा सा डिफरेंस हो गया है, तो यहाँ पर मैं जो है फिर से यहाँ पर चेंज कर लेता हूँ, R A M B H A three two four, sorry यहाँ पर थ्री टू फोर था, मैंने थ्री फोर फाइव दे दिया, इसीलिए यहाँ पे मैच नहीं किया था, ठीक है। तो यहाँ पर आप शो वाले ये जो आइकन है इस पर आप क्लिक करके देख सकते हैं कि आपने पहले वाले में क्या पासवर्ड दिया है, वो चीज़ें आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर थ्री टू फोर है, तो यहाँ पर मैं फोर लिखता हूँ और फिर हच के लिखने के बाद प्रस्तुत पे क्लिक कर देते हैं। पासवर्ड जो है यहाँ पर सक्सेसफुली चेंज हो चुका है। यहाँ पर अब आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ पर से तीन आइकन जो दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। देखिए यहाँ पर आपको एक चीज़ मैं और बताऊंगा जो कि सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर जैसे आप इस तरह से क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लोड पोस्ट करे के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अगर अभी के फ़िलहाल के टाइम में जो यहाँ पर सुविधाएँ दी जा रही है, इसमें आपको सिर्फ परिवहन का सुविधा दिया जा रहा है, यानी कि आप किसी सामान को एक जगह से दूसरे जगह ले जाना चाहते हैं तो उसका सुविधा यहाँ पर आपको दिया जा रहा है। तो ट्रांसपोर्ट फ्रॉम, यानी कि कहाँ से आप ट्रांसपोर्ट करना चाहते हैं, क्या आप मंडी में सामान है जिसको आप अपने घर पे ले जाना चाहते हैं कहीं दूसरे जगह, या तो आपके फार्म यानी कि आपके घर पे सामान है और आप उसे मंडी में ले जाना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इतना करने के बाद क्लिक करके आगे पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो लोड पोस्ट करेगा ऑप्शन में आप देख सकते हैं कि सबसे पहले आप किस ज़िला के वो सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद यहाँ पर सॉरी स्टेट सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद यहाँ पर आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करनी है, उसके बाद अपना प्रखंड जो भी आपका प्रखंड है उसे सेलेक्ट कीजिए, उसके बाद यहाँ पर आपको अपना गांव सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो गांव सेलेक्ट करने के बाद स्रोत का पता, पिन कोड यानी गंतव्य राज्य कहाँ जाना है उसको, ठीक है। तो मान लीजिए दिल्ली जाना है तो दिल्ली आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। वो किस जगह पे दिल्ली में कहाँ पे जाएगा, गंतव्य जिला सेलेक्ट करना है जो भी आपका मतलब जिस जगह पे वो सामान जाने वाला है। उसके बाद यहाँ पर ब्लॉक सेलेक्ट करना है, उसके बाद गंतव्य का पता, पिन कोड और कमोडिटी ग्रुप यानी कि किस ग्रुप का आपका सामान है, जैसे कि अनाज है, चावल गेहूँ या फ्रूट है, फल है या ऑयल सीड है, तो जो भी है, अगर सीरियल्स है तो सीरियल्स पे क्लिक करेंगे। वजन, कमोडिटी नेम यानी कि कौन सा है, तो यहाँ पर अगर आपके पास धान है तो यहाँ पर धान पे क्लिक करेंगे। वजन आपका कि, मतलब कितना होना, कितना होगा, तो ये यहाँ पर देख सकते हैं क्विंटल में है, तो जैसे कि आपका सौ क्विंटल है तो इस तरह से आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। किस डेट से किस डेट के बीच में आप जो है सामान को ट्रैवल करवाना चाहते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका जो सामान है वो पूरा लोड हो जाएगा, मतलब गाड़ी जो है पूरी तरह से व्हीकल टाइप, पहले तो आपको व्हीकल टाइप सेलेक्ट करनी है कि किस टाइप का व्हीकल आप चाहते हैं, ठीक है। चार व्हीलर, सिक्स व्हीलर, यानी कि जो भी यहाँ पर दिख रहा है, तो यहाँ पर जो भी फ्लैट बेड, ट्रेलर बीस फीट का जो भी आप हाइड्रोलिक जो भी सिलेक्ट करना चाहते हैं कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप पूर्ण ट्रक लोड या आंशिक, यानी कि अगर आपके सामान डालने के बाद उस पर जगह खाली रह जाएगा तो वो चीज़ें आप यहाँ पर क्लिक करें। कितना वाहन आपको चाहिए, एक चाहिए या दो चाहिए, वो यहाँ पर आप डालेंगे। नाम, संपर्क व्यक्ति यानी कि किससे संपर्क किया जा सकता है ऐसी स्थिति में, ठीक है, मतलब वो अगर कांटेक्ट करे तो। उसके बाद उनका मोबाइल नंबर, जैसे कि आप अपना ही देंगे यहाँ पर मोबाइल नंबर, और उसके बाद यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर दो दो मोबाइल नंबर देने ताकि एक पे कॉल ना लगे तो दूसरे पे कॉल किया जा सकता है। अब यहाँ पर और भी ऑप्शन जो आगे ऐड होने वाले हैं इसमें जो है वहाँ पर आपको धान या गेहूँ की थ्रेशरिंग के लिए जो मशीन अगर आपको चाहिए तो वो भी आपको मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर जो सबसे बड़ा पॉइंट आता है, यहाँ पर आप सोच रहे होंगे कि ये सब चीज़ें सरकार प्रोवाइड करेगी क्या, तो यहाँ पर ऐसा नियम नहीं है। देखिए इसके लिए सरकार ने यहाँ पर ये एप्लीकेशन इसलिए बनाया ताकि जो है लोगों को सावधान मतलब सुविधा हो सके। जैसे कि जैसे मेरे पास ट्रैक्टर है और आपको ट्रैक्टर की ज़रूरत है, आपको सामान कहीं पे ले जाना है, तो मैं यहाँ पर सेवा प्रदाता के रूप में रजिस्ट्रेशन करूँगा और फिर जो मान लीजिए कि आप किसान हैं तो आप कांटेक्ट करेंगे, तो अगर मैं आपके एरिया में ट्रैक्टर वाला हूँ तो मैं आपसे कांटेक्ट करूँगा और फिर वहाँ पर जो पैसा डील फाइनल होगा उसके हिसाब से जो है उनको आपको पैसा देना होगा और वो सामान आपका पहुंचा देगा। तो यहाँ पर बहुत सारे लोग ऐसा सोच रहे थे कि ये जो है बिल्कुल फ्री होने वाला है, तो ऐसा नहीं है। लेकिन हाँ, मैं कोशिश कर, मतलब उम्मीद करता हूँ कि सरकार जो है किसानों के लिए इतना कुछ कर सकती है कि कुछ मतलब ऐसे वाहन दे जिससे कि किसान अपने सामान को एक जगह से दूसरे जगह फ्री में ले जा सके। क्योंकि यहाँ पर किसानों को अभी के समय में बहुत ही कम प्रॉफिट हो रहा है और जितने भी किसान हैं वो सब लगभग गरीबी में ही जी रहे हैं। तो सरकार को ये इनिशिएटिव लेना चाहिए मेरे ख्याल से। आप लोग भी अगर ऐसा सोचते हैं तो वीडियो को लाइक करके शेयर कीजिए और नीचे कमेंट करके अपनी राय ज़रूर कमेंट कीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।